नमस्कार दोस्तों। दोस्तों ये है मधुमक्खी जो गेंदे के फूल से परागकण निकाल रही है। क्या आपको पता है कि इन परागकण का क्या प्रयोग होता है? ये मक्खियाँ परागकणों का प्रयोग करके शहद तैयार करती हैं और इनके जो पैर होते हैं, परागकण इनके पैरों में ये चिपका लेती है और फिर ये चली जाती है। और जैसे ही ये छत्ते के अंदर जाती है, ये परागकण उन छत्तों में बने हुए खरखोदे यानी इनके जो घर होते हैं, सुराख होते हैं, उनमें चली जाती है। दोस्तों, आपको ये भी पता होगा कि परागकण से बना हुआ जो शहद होता है, नेचुरल शहद जिसको कहते हैं, प्राकृतिक शहद है, वो कई हज़ार वर्षों तक अगर पड़ा रहता है तो वो ख़राब नहीं होता। उसके पीछे यही कारण होता है कि परागकणों के अंदर जो पुंकेसर होते हैं वो इतने जटिल प्रक्रिया से गुजरते हैं और वो इतने जटिल तरीके से बनते हैं कि वो कभी विघटित नहीं होते, चाहे वो किसी तरह का पौधा हो। इन पे जो भी फूल आते हैं उन फूलों के अंदर परागकण होते हैं और इसी से फल तैयार होता है, क्योंकि मधुमक्खियाँ एक फूल पर बैठ कर के दूसरे नर फूल पर बैठती हैं और फिर मादा फूलों तक पहुँचती है और उनका जो है पुंकेसर वो उठाती हैं, यानी परागकण उठाती हैं और वो उसका जो आदान प्रदान है उसी की वजह से फल तैयार होता है। मगर मधुमक्खियों के मधुमक्खियों द्वारा जो परागकण लेकर के छत्तों के अंदर जो ये लेकर के जाती हैं, आपको पता होगा और अगर नहीं पता है तो हम आपको बताते हैं कि ये मधुमक्खियाँ छत्तों तक अपने इस परागकण को ले जाती हैं और उसी को जो है ले जा कर के एक उल्टी करती है। यानी जो परागकण इन्होंने खाया है वो ये वहाँ जा कर के उल्टी करती है, शहद के जो छत्ता होता है, और फिर ये रात के समय क्या करती है, उसको उसमें पहुँचाती है। उन डब्बों के अंदर जो छत्ते बने हुए हैं और उन सुराखों के अंदर वो पहुंचाती है और फिर वो शहद में कन्वर्ट हो जाता है। जिस तरह से हम अचार डालते हैं या मुरब्बा डालते हैं, बिल्कुल वही प्रक्रिया जो है ये दोहराती हैं मधुमक्खियाँ। और आप जानकर हैरान होंगे कि मधुमक्खियाँ जो परागकण हैं, उन परागकणों को जब ये लेकर के जाती हैं तो अगर वो छत्ते में इकट्ठा हो जाता है और उस परागकण का अगर एक चम्मच, क्योंकि वो बहुत महंगा बिकता है, और उस परागण को एक चम्मच अगर हम लोग खा लेते हैं तो वो इतना ताकतवर हो, होता है कि आपका शरीर ऐसे लगेगा जैसे फटने लगा है, और इसलिए इसको बहुत ही कम मात्रा में खाया जाता है। और ये परागकण जो है बहुत ही शक्तिशाली होता है, जो हज़ारों रुपए प्रति किलोग्राम के हिसाब से बिकता भी है।
और शहद इतना औषधीय गुणों से भरपूर होता है और शक्तिशाली होती है, उसके पीछे यही कारण होता है कि शहद में हर तरह के जो फूल है वो मधुमक्खियाँ प्रयोग करती है और जिसके कारण कई बार हम लोगों को ये नहीं पता होता कि ये किन किन फूलों से जो है परागकण उठा करके लाती हैं। मधुमक्खियों द्वारा लाया गया यही परागकण बेशकीमती और शक्तिशाली होता है। उसके पीछे एक और भी कारण होता है और इसीलिए वो शहद जो होता है वो औषधीय गुणों से भरपूर होता है, क्योंकि शहद कहा जाता है कि ये हज़ारों वर्षों तक ख़राब नहीं होता। इसका कारण यही है कि ये कोई ना कोई ऐसा फूल है हमारी इस विभिन्न वनस्पतियों के अंदर जिसका परागकण सबसे शक्तिशाली होता है। और अगर उस परागकण की पहचान हम लोगों द्वारा कर ली जाती है तो आपको यकीन नहीं होगा, संजीवनी बूटी से वो बिल्कुल कम नहीं होगा, क्योंकि ये आक, ढाक, बिच्छू बूटी, गुलाब, रसीला, अंजीर और न जाने कितने ही तरह के जो फूल हैं, पौधे हैं, उनका ये परागकण उठाती हैं और अपने छत्ते तक पहुंचाती हैं। जो आपने पहले मक्खियाँ देखी थी वो बड़ी वाली मक्खियाँ थी, लेकिन ये है देशी मक्खियाँ, छोटी मक्खियाँ जिसको हम कहते हैं। इनका शहद ही दुनिया में सबसे शक्तिशाली होता है। और जो पालतू मधुमक्खियाँ होती हैं वो न के बराबर होता है, उसमें कोई ज़्यादा गुण नहीं होते। लेकिन ये छोटी मक्खियाँ हैं, ये अत्यधिक शिकार के कारण जो है ख़त्म होने की कगार पर है, विलुप्त होने की कगार पर है। लेकिन सबसे शक्तिशाली शहद जो होता है, जो कभी ख़राब नहीं होता, वो इन्हीं मधुमक्खियों का होता है, जिसे आमतौर पर छोटी मक्खियों का शहद कहा जाता है। ये मक्खियाँ हर तरह के फूलों के ऊपर बैठती है दोस्तों, और इनको परागकण से मतलब होता है, फूलों के अंदर क्या है उसको इससे कोई मतलब नहीं होता। इन खूबसूरत फूलों का शहद वो हमेशा जो है अपने छत्ते पर लगी रहती है ले जाने के लिए, और हमेशा मधुमक्खियाँ 24 घंटे काम करती हैं। सुबह वो इनसे परागकणों को लेकर के अपने छत्ते के नीचे लगे ट्रे में डालती हैं और फिर वो रात को जो है उन्हें ऊपर छत्ते के अंदर जो सुराख बने हुए हैं मोम के अंदर उसमें पहुंचाती है।